हेलो बच्चों, कैसे हैं? आज हम लोग अपना बिहार सिविल कोर्ट का सेशन को आगे बढ़ा रहे हैं दोस्त। हम लोग उसमें क्या-क्या पढ़ लिए? संक्षेपण पढ़ लिए दोस्त, पत्र लेखन भी पढ़ लिए, अनुच्छेद लेखन भी पढ़ लिए। आज हम लोग जो विषय पढ़ने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्त, बहुत इंपॉर्टेंट। मतलब बोला जाए तो ये किसी भी एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और वो है, बताइए, कॉम्प्रिहेंशन। जैसे हम लोग अंग्रेजी में कॉम्प्रिहेंशन बोलते हैं, मतलब एक पैराग्राफ दिया रहता है और उस पर बेस्ड क्वेश्चन होता है। ठीक उसी तरह से हिंदी में गद्यांश दिया रहेगा और पद्यांश दिया रहेगा। दोनों में से कोई हो सकता है या दोनों हो सकता है। यह डिपेंड करता है कि बोर्ड किस तरह से क्वेश्चंस सेट करती है। तो गद्यांश मतलब क्या होता है? एक छोटा सा कहानी जो अनसीन पैसेज होता है, जो अपठित होता है, मतलब पहले से पढ़ा हुआ नहीं होता है, ठीक है। अपठित गद्यांश हो सकता है या अपठित पद्यांश हो सकता है, मतलब जिसको हम लोग अनसीन पैसेज बोलते हैं दोस्त, ठीक है। ये आपके एग्जाम में आ सकता है और इस बार एग्जाम में तो कंफर्म आएगा दोस्त, एकदम 110% आने जा रहा है। अब जैसा कि, अ, न्यूज़ आ रहा है कि, अ, बच्चे अगर अधिक होंगे तो पीटी और मेंस दो तरीके का क्वेश्चन हो सकता है। तो पीटी में हो सकता है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आए, मतलब एक गद्यांश दिया रहेगा या पद्यांश दिया रहेगा और उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होंगे जो ऑब्जेक्टिव होंगे, एमसीक्यूज होंगे, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे, मतलब चार ऑप्शन दिया रहेगा और आपको उसमें से कोई भी एक चुनना होगा। या फिर यह भी हो सकता है कि एक गद्य या पद दिया रहेगा और उस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होंगे जिसको आपको लिखना होगा, जिसको आपको लिखना होगा, मतलब ऑप्शंस नहीं दिए रहेंगे, उसमें आपको अपने से लिखना पड़ेगा। तो दोनों तरह का ऑप्शन हो सकता है दोस्त आपके एग्जाम में। तो हम क्या करेंगे, आपको आज सिखाएंगे कैसा क्वेश्चन आता है और उसके बाद वीडियो के लास्ट में आपको बहुत सारा हम क्या कर देंगे कि ऑप्शंस दे देंगे अभ्यास करने के लिए, ताकि आपका अभ्यास होना बहुत जरूरी है। अब इस अभ्यास में क्या-क्या चीज का जरूरत पड़ेगा दोस्त, वो आपको हम बता देते हैं। जैसे बहुत सारा, बहुत सारा जो क्वेश्चंस होगा उसमें आपको शब्द का मतलब पूछेगा, मुहावरा दिया रहेगा, मुहावरा का अर्थ पूछेगा। बहुत सारा जो, अ, श्रुति सम विनार्थक शब्द होता है, सुनने में एक जैसे होंगे बट अर्थ अलग-अलग होगा, ऐसा भी हो सकता है। किसी किसी में समास विग्रह भी हो सकता है, किसी किसी में संधि विच्छेद भी हो सकता है। तो अब आपको क्या है, समास विग्रह, संधि विच्छेद, श्रुति सम भिन्नार्थक शब्द, अनेक शब्दों के बदले में एक शब्द, मुहावरे, लोकोक्तियां, इन सब का भी ध्यान होना चाहिए, ठीक है। तब जाकर आप बोल सकते हैं कि हम 100% सर अब तैयार हो गए हैं, अब हम एग्जाम में पूरा अटेम्प्ट कर पाएंगे। क्योंकि हिंदी है बाबू, हिंदी में सारे लोग पढ़ते हैं और सब लोग का पकड़ अच्छा है मोटे तौर पे। हाँ, माइन्यूटली की बात नहीं कर रहे हैं, एकदम गुड़ की बात नहीं कर रहे, बट मोटा मोटी सबको ही बना सकता है। तो आप सोच लीजिए, अगर सबको मोटा मोटी बनाएगा तो महीन महीन कौन बनाएगा? जिसका नौकरी होगा वही महीन महीन बनाएगा। तो आपको सोच लीजिए, आपको मोटा मोटी में रहना है कि महीन महीन में रहना है। अगर महीन महीन में रहना है बाबू, तो हर एक छोटा छोटा चीज पर भी आपको पकड़ बनाना पड़ेगा, ताकि आप एग्जाम में पूरा का पूरा सही कर पाएं जहां तक हो सके। ताकि आपको एक सीट चाहिए, आपको एक सीट चाहिए जो वहां वैकेंसी है, 500, 1000, 2000, 5000 जो भी वैकेंसी है उसमें एक सीट आपका रिजर्व होना चाहिए। आप उसके लिए मेहनत कर रहे हैं दोस्त, बस खाली इतना ध्यान रखिएगा। तो आज हम समझेंगे गद्यांश क्या होगा। हम आपको आज क्या सिखाने जा रहे हैं बाबू, पहले लिखने वाला सिखा रहे हैं, ऑप्शंस वाला नहीं सिखा रहे हैं। पहले हम आपको लिखने वाला सिखा दे रहे हैं कि इसमें अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो हम कैसे कैसे लिखेंगे, ठीक है। हम आपको पहले ये बता दे रहे हैं, उसके बाद फिर आपको हम एमसीक्यू वाला बता देंगे। दोनों दो वीडियो में आएगा दोस्त, पहले में ये, दूसरे में वो। आपको ऑप्शंस अभ्यास के लिए भी हम उसमें दिए रखेंगे, आपको अभ्यास करने के लिए भी प्रैक्टिस हो जाएगा, उसमें अभ्यास कर लेंगे आप। तो सबसे पहले ये होता है कि अपठित गद्यांश कैसे होगा, अपठित गद्यांश कैसा होगा और अपठित पद्यांश कैसा होगा, ठीक है। तो क्या होता है कि जब आपको एक छोटा सा पैसेज दिया रहेगा या छोटा सा एक कविता लिखा रहेगा, पद्यांश रहेगा तो कविता और गद्यांश रहेगा तो एक छोटा सा कहानी। तो अब क्या है कि पहले मैं क्या करके पढ़ते हैं दोस्त, अगर गद्य दिया रहता है तो वो क्या करते हैं, ठीक है। अब एक अनसीन पैसेज दे दिया जाएगा तो आपको कैसे सॉल्व करना है, तरीका ध्यान से सुनिए। ये कोई भी कर सकता है, आप भी करते होंगे, लेकिन अगर इस तरीके से करेंगे तो शायद हमको लगता है कि ज़्यादा अच्छा से होगा। पहले क्या करेंगे, पढ़ेंगे उसको एक बार, दो बार पढ़ेंगे, तीन बार पढ़ेंगे, दो तीन बार हम बार बार इसलिए बोलते हैं पढ़ने के लिए कि पहले क्वेश्चंस को, मतलब सॉरी, पहले पैसेज को आपको ध्यान में आ जाना चाहिए। पहला चीज, तुरंत अटेम्प्ट करना मत शुरू कर दीजिए। मैंने पद, मैंने जो पैसेज दिया रहेगा, पैसेज पढ़ के तुरंत अटेम्प्ट मत कीजिए। पहले क्या कीजिए, पद उसको पैसेज को पढ़ लिए, हो गया, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चंस को पढ़ लीजिए। पहले पैसेज पढ़ेंगे, फिर क्वेश्चन पढ़ेंगे, क्वेश्चन पढ़ लेंगे। उसके बाद जब पैसेज पढ़ना शुरू करेंगे ना, तो हमको क्या होगा, बहुत सारा क्वेश्चंस का आंसर वहां पर छलकने लगेगा, दिखने लगेगा, छल छलाने लगेगा। अरे ये तो अभी क्वेश्चन ही पढ़े थे, इसका आंसर ये वाला होगा, अभी तो ये पढ़े थे जी, इसका आंसर ये वाला होगा। तो आपको करना क्या है, पहले पैसेज पढ़ना है, फिर क्वेश्चन पढ़ना है, फिर पैसेज पढ़ना है। और हाथ में पेंसिल रखिएगा, कलम जो भी आप रखेंगे उसको अंडरलाइन कर लीजिएगा। अरे पहला वाला क्वेश्चन का आंसर ये हो सकता है, हो सकता है, उसको अंडरलाइन कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, कुछ कुछ शब्द का अर्थ कुछ क्वेश्चन में पूछता है, जैसे कि इस शब्द का अर्थ इस पैसेज के हिसाब से बताइए, अपना अर्थ नहीं, उस पैसेज के हिसाब से। तो आपको क्या करना पड़ेगा, पहले इसको अंडरलाइन कर लिए, क्वेश्चन में लिखा है, कह रहे भैया इसका अर्थ बताइए, इसका अर्थ वो शब्द वहां दिख गया, उसको सर्कल कर लीजिए।
मतलब आपका समय भी बचना चाहिए और जल्दी जल्दी बनना भी चाहिए और सही भी बनना चाहिए। देखिए सब काम एक साथ होगा, सही भी बनना चाहिए, समय भी कम लगना चाहिए और जल्दी जल्दी भी बनना चाहिए। कर लेंगे तो उसमें क्या होगा, आपका अगर मान लेते हैं पांच सवाल होता है तो पांच में से तीन सवाल मोटा मोटी आपका तुरंत के तुरंत बन जाता है। जो दो सवाल होगा जिसमें उसका भाव के हिसाब से लिखना पड़ता है, उसके भाव को देखते हुए। पैसेज में वाक्य तो होगा लेकिन उसका एग्जैक्ट लाइन आंसर नहीं होगा, तो क्या होगा, आपको अपने से लिखना पड़ेगा। अब उसमें आप ठीक से ध्यान रखेंगे, जब अपने से लिखना होगा तो आप कैसा वाक्य ये को यूज करेंगे, अलंकृत वाक्य होगा, क्लिष्ट वाक्य होगा? नहीं, इस तरह का वाक्य का प्रयोग ना करें। आपको ऐसा वाक्य लिखना चाहिए जो एकदम शॉर्ट एंड सिंपल हो। छोटा छोटा वाक्य लिखिए, सरल वाक्य लिखिए, जिससे कि अर्थ स्पष्ट क्वेश्चन चेक करने वाले टीचर को पता चल जाए कि बच्चा को नहीं, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर है और वो ऐसा आंसर लिख रहा है। तो आपको ऐसे करके आंसर देना है, ठीक है। पहले पढ़े, समझे और छोटे-छोटे वाक्यों में आंसर कर दीजिए। यहां तक तो हो गया। अब कोई कोई शब्द का अर्थ आपसे पूछता है, देखिए उसका जनरल अर्थ अलग निकलता है, ऐसे अगर कोई आपसे पूछे तो उसका अर्थ अलग निकलेगा, लेकिन एक पैसेज में अगर वो शब्द लिखा रहता है, ठीक है, तो हम लोग याद है इंग्लिश में सिनोनिम्स पढ़ते हैं, समानार्थी शब्द पढ़ते हैं, तो समान अर्थ वाले जैसे शब्द को उसमें लिखना होता है उस पैसेज के हिसाब से। उस पैसेज के हिसाब से उसका अर्थ ये हो सकता है, तो आप उसका वो अर्थ लिखेंगे। इस तरह से आपका पैसेज बनेगा। चलिए हम आपको बना के दिखाते हैं। आपके स्क्रीन पे देखिए एक पैसेज दिख रहा होगा, हम आपको सामने करके दिखाते हैं और उसके बाद अभ्यास आपको देंगे। दोस्त आपके स्क्रीन पे देखिए एक क्वेश्चन, आपको पैसेज दिख रहा होगा। देखिए इसमें क्या है, हम क्वेश्चन आंसर वाला बता रहे हैं हम आपको। सच्चा मित्र वही है जो अपने साथी को अशोभनीय कार्यों में प्रवृत्त होने से बचाए और सत्कार्य करने की प्रेरणा दे। एक सच्चा मित्र अपने साथी के दुर्गुणों पर पर्दा डालने का प्रयत्न करता है और अच्छे गुणों को अधिक से अधिक पनपने का अवसर देता है। अच्छा मित्र आपत्ति पड़ने पर कभी भी साथी को असहाय अनुभव नहीं होने देता। अवसर पड़ने पर वह मित्र को यथाशक्ति सहायता भी देता है। मित्र का पहला कर्तव्य है कि वह अपने साथी मित्र से प्रेम तो करे, किंतु प्रेमवश इतनी ढील न दे कि वह बुरा माने जाने वाले मार्ग पर चला रहे और मित्र उसकी हाँ में हाँ मिलाकर समर्थन करता जाए। समय पर कड़वी बात कहना भी मित्र का ही कर्तव्य है। केवल मीठी बातें ही सार्थक नहीं होती, हित की बात प्रायः कड़वी होती है। मित्र के अवगुणों पर पर्दा डालकर उसके सद्गुणों को निखारना भी मित्र का कर्तव्य है। एक दूसरे का विश्वास करके मित्र अपने दिल की बड़ी से बड़ी कमजोरी को प्रकट करता है। उस कमजोरी को सबके सामने प्रकट करना विश्वासघात है। विश्वासघाती व्यक्ति सच्चा मित्र नहीं बन सकता। किसी मित्र का भेद जानकर उसे खोल देने वाला मित्र द्रोही होता है। सुखी के साथ ही बहुत मिल जाते हैं, किंतु आपत्ति के समय जो साथ निभाए वही वास्तव में मित्र होता है। बाबू ये पैसेज है, अब इसमें देखिए कुछ गुण हैं। सच्चे मित्र की पहचान क्या है? अब देखिए सच्चा मित्र का पहचान क्या होगा, आपके पैसेज में दो तीन चार जगह इसका आंसर लिखा हुआ है, ठीक है। सबसे पहले क्या है, सच्चा मित्र अपने साथी को अशोभनीय कार्यों को करने से बचाते हुए अच्छा कार्य करने के लिए प्रोत्साहित करता है। यह भी हो सकता है सुख के साथी तो बहुत मिल जाते हैं, आपत्ति में जो साथ निभाए वही आपका सच्चा मित्र होता है। आप ऐसे भी आंसर लिख सकते हैं, मतलब ये आप आंसर लिखने का तरीका हो सकता है। मित्र का पहला कर्तव्य क्या है? मित्र का पहला कर्तव्य क्या है? आप देखिए ऊपर में लाइन में लिखा हुआ है, मित्र द्वारा बुरा माने जाने की परवाह न करते हुए उसे गलत मार्ग पर जाने से बचाया जाए। आप किसी को अच्छा राह दिखाते हैं लेकिन वो बात को बुरा मान जाता है और वो दूसरा काम करने लगता है, फिर भी आप उसको कोशिश करते हैं, यह आपका कर्तव्य है। कौन सा कार्य करना विश्वासघात है? देखिए हम लोग पैसेज के लास्ट में देखे थे, उसी कमजोरी को जान जाना और सबके सामने प्रकट कर देना, ठीक है, ये हो सकता है। विलोम शब्द देखिए अभी आपको बताए थे, उसका अर्थ पूछेगा या उसका विपरीतार्थक शब्द पूछेगा या समानार्थक शब्द पूछेगा, मुहावरा दिया रहेगा उसका अर्थ पूछेगा, किसी भी तरह से हो सकता है। तो इसमें क्या हो जाएगा, दुर्गुण है सार्थक है, तो दुर्गुण का अर्थ क्या होता है, अगर विलोम लिखेंगे तो सद्गुण होगा, सार्थक का क्या होगा, निरर्थक होगा। उपयुक्त गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक लिखिए। उपर्युक्त गद्यांश का मतलब जो गद्य दिया हुआ है इसका एक शीर्षक डालिए। शीर्षक क्या हो सकता है, हम लोग किसके बारे में लिख रहे हैं, एक दोस्त के बारे में, सच्चा दोस्त कैसा होता है, तो आप सच्चा मित्र, सच्चा दोस्त, इस तरह का कुछ भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह का हम लोग गद्यांश को देखते हैं बाबू। अब लगे हाथ एक पद्यांश को भी देख लेते हैं। पद्यांश में क्या होता है बाबू कि एक आपके देखिए स्क्रीन पे एक पद दिख रहा होगा। पद मतलब एक छोटा सा कविता, मतलब आ, क्या बोले उसको, चार लाइन का हो सकता है, आठ लाइन का हो सकता है, एक कविता होगा, आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, उसको देखिए, हम लोग उसको हैंडल करने की कोशिश करते हैं दोस्त। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रिकुटी तानी थी, बूढ़े भारत में भी आई फिर से नई जवानी थी, गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने को की सबने मन में ठानी थी, चमक उठी सन सत्तावन में वह तलवार पुरानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वह संतान अकेली थी, नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेलती थी, बर्छी ढाल कृपाण कटारी उसकी यही सहेली थी, वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जवानी थी, बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी।
दोस्त, कितना लाजवाब कविता है। अब इसी कविता पे बेस्ड आपको कुछ क्वेश्चंस दिया हुआ है, ठीक है। अब क्वेश्चन को ध्यान देखिए, कविता हम लोग पढ़े, अब कविता के बेस्ड क्वेश्चन होगा, कविता में किस समय का ज्ञान हो रहा है, इस कविता में किस समय का ज्ञान हो रहा है। देखिए ऑप्शन में आपको दिया हुआ है। अब यहां पर ध्यान देखिए कि कविता में जो लिखा हुआ है, चमक उठी सन सत्तावन में, सत्तावन मतलब कब, उन्नीस सौ सत्तावन के आसपास, ठीक है। तो ये इसका जो उत्तर होगा उसी समय के आसपास होगा, अठारह सौ सत्तावन के आसपास का। उस समय का रानी झांसी की रानी का कहानी का ये मतलब ये कविता उस समय को प्रस्तुत कर रहा है। सबने किसे दूर करने की ठानी थी, किसको दूर करना था दोस्त? फिरंगियों को, अंग्रेजों को, ठीक है। फिरंगी से तात्पर्य क्या है? फिरंगी का तात्पर्य है अंग्रेज। लक्ष्मीबाई किसके साथ पढ़ा पढ़ती व खेलती थी? यहां पर क्या लिखा हुआ था? नाना साहेब के साथ, ठीक है। इसका अर्थ क्या हो जाएगा? नाना साहेब के साथ। गाथाएं शब्द का सही अर्थ क्या है? गाथाएं का मतलब होता है कहानी, ठीक है। तो इसका अर्थ देखिए, कहानी इसका ऑप्शन में आंसर है। तो इस तरह से हम लोग आपको देख रहे हैं दोस्त, ठीक है। तो आपको यह ध्यान में रखना है कि अगर गद्यांश हो या पद्यांश हो, दोनों को ऐसे हम लोग हैंडल करेंगे। आपको इसमें कुछ एक और आपका हम पद्यांश को बता दे रहे हैं और आपको और भी दिया हुआ है, अभ्यास के लिए भी दिया रहेगा। आएगा क्या समय, समय जो टल टला जा रहा, देखो जीवन व्यर्थ तुम्हारा चला जा रहा, वीरों की भांति खड़े हो जाओ अब भी, करके कुछ जग बीच बड़े हो जाओ अब भी। उद्योगी को कहाँ नहीं सुसमय मिल पाता, समय नष्ट कर नहीं सुख कोई पाता, आलस ही है करा रहा ये सभी बहाने, जो करना हो करो अभी, कल क्या होगा जाने। याद होगा कबीर जी का दोहा, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, पल में परलय होएगी बहुरी करेगा कब। उसी पे बेस्ड ये कविता है। इसका क्वेश्चन देखिए, आपको सदैव कर्म करने के लिए सही समय मिल जाता है। किसको? किसको सदैव कर्म करने के लिए सही समय मिल जाता है? जो काम करने के लिए उद्योगी हो, जो परिश्रमी हो, उनको मिल जाता है बाबू। तो यहां पर उद्योगी, उद्योगी का अर्थ होता है जो काम करने के लिए तत्पर रहता है, उसको जो उद्योग करता है। उद्योग माने कोशिश, यहां पर उद्योग माने बिजनेस नहीं, उद्योग माने कोशिश। समय नष्ट कर देने से क्या नहीं मिलता? अगर आप समय आपका नष्ट हो जाए तो आपको क्या नहीं मिलेगा? जिंदगी में कभी भी आपको सुख नहीं मिल सकता बाबू। अगर आज मौका है पढ़ने का, अगर आज नहीं पढ़े, समय बीत जाएगा, तो सोचिए नौकरी कहां से मिलेगी आपको। तो इसलिए सुख नहीं मिल सकता समय नष्ट करने वाले को। बहाने बनाने वाले का मुख्य कारण क्या होता है? बहाना अगर कोई बना रहा है तो उसका सबसे बड़ा कारण क्या हो सकता है बाबू?
सबसे बड़ा कारण है आलस्य। अगर किसी के शरीर में आलस हो जाए, अरे भैया ठंडा के दिन है, रजाई के अंदर घुसे रहेंगे, कहां से होगा? अरे यार आज हम सिनेमा देख रहे हैं, हम वो काम नहीं करेंगे, छोड़ दो। अरे आज दोस्तों के साथ घूम रहे हैं, आज का क्लास बंक कर देते हैं, कैसे होगा? अगर आलस कर रहे हैं, बहाना बना रहे हैं, तो समझ लीजिए जीवन में सुख आपसे उतना ही दूर जा रहा है जितना बढ़िया बहाना बनाइएगा उतना बढ़िया दूर हो जाएगा वो आपसे। पद्यांश के लिए उचित शीर्षक चुनिए। उचित शीर्षक का मतलब इसका टाइटल एक बताना है। मोटा मोटी टाइटल क्या बन सकता है? देखिए आपका वीर बनो, आलस के गुण, समय का महत्व, व्यर्थ जीवन। तो समय का महत्व सबसे महत्वपूर्ण हमको लग रहा है दोस्त, ये उसका उत्तर है। इस तरह से हम लोग बना सकते हैं। और आपका वीडियो के लास्ट में बाबू हम क्या होगा, आपको इसका अभ्यास के लिए दो चार आपका पद्यांश और दो चार गद्यांश भी दे देंगे। आप इसको देख के प्रैक्टिस कीजिएगा, बनाइएगा, बहुत मजा आएगा। और अगले वीडियो में बाबू हम आपको इसका ऑब्जेक्टिव वाला सेक्शन का सिखाएंगे कैसे बनाते हैं, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में इसका ऑब्जेक्टिव वाला सेक्शन के साथ, अनसीन पैसेज का।